मुई बिलास्तोर में नियूज 18 के खबर का असर हुआ है शास्के स्कूल की छत का प्लास्टर गिरने के मामले में जिला प्रशासन की टीम मौके पर पहुंची घटना में घायल बच्चों टीचर से पूस्ताच की गई घटना 29 जनवरी की बताई जा रही है हादसे में स्कूल के बच्चे बाल-बाल बज गए थे इस खबर को प्रमॉकथा के साथ मुझे टीने दिखाया इस खबर को दिखाने का ंसर हुआ है और स्चाश्किय स्कूल की छत जिसका प्लास्टर गिरने के मामले में जिला प्रशातन की टीम अब मौके पर पहुँची और घटनास्थल का मुआइना किया साथ ही जो बच्चे घायल हुए टीचर्स वहाँ पर जो थे उनसे बाचीत की पूछताच की गई आज जो हुआ वो बड़ा हाथसा हुआ कहीं न कहीं जो सैकड़ों की संख्या में यहाँ पर जो बच्चे बैठे थी उनकी जान पर बन सकती थी लेकिन यहाँ पर आभी मौके पर आप देख सकते हैं कि अधिकारी की जो ट्रीम है सब्सक्राइब कर दोरान जहां पर जो सिक्षक थे वो हमारे साथ थे क्या कुछ घटना हुई थी यहाँ पर लगवक तीन बजे क्या आज पास है बहुत तेजे से आवाज हुआ फिर भीत्य पहेट चिलाए बच्चों को फिर मैं डौन किया कच्छा अठ्वी से तो सब सब्सक्राइब को सूचना दिया फिर बच्चों लेगर के हम लोग हास्पिटल गए और हास्पिटल ले जाते जाते हैं सानु ब्योसाब को सूचना दिये कितने लोगों चोटाइब दो बच्चे को यह क्यों ऐसी स्थिति निर्मित हुई अब पतेशार वाज हुआ उसके बात यह हुआ है सब्सक्राइब कितने कितने वजे ब्लॉष्टिंग होती है अब वह तो सब को निची समय नहीं रहता है प्र दो पहर में जाद हो जाद कभी 12 बजा बाज सुनाई देता है कभी उजिन तीन बजे हो सब्सक्राइब बहुत भ्याना का वाज तो कैसे इस्थ इसके बात एक दूसरे का चेक कर रहे थे सब लोग फिर अचानक से ऐसे लिख रही थी तो मेरे हाथ पे आकर अचानक से गिर ले इसका भुतिक सत्यापन होगा भुतिक सत्यापन करने ही आये हुँए सबसे पंच्राव मनाया जाएगा सपत पुर ग्रांग दिया जाएगा उसके बाद इसके प्रजिवन बनाके सबसे बड़ी बात यह है कि यहां पर कई खदाने है और खदानों की वज़ा से यहां पर ब्लास्टिंग की जाती है इसकी वज़ा से लगातर इस तरकी के घटनाय निकल कर सामने आरे एक देखना यह होगा कि किस तरीके से विभाग जाँच करता है और जाज के बाद जिस तरीके से यहाँ पर अवैद तरीके से ब्लास्टिंग की जा रहे हैं उस पर अंकुस लगाता है बिलासपुर से निउस एटिंग के लिए उमेश मौर चादरपुर से बड़ी खबर आपको बता